वोगी जी हमारे पास enemy का prefab है और अब हम जाते हैं कि कुछ ऐसा code लिखें जो कि हमारे game controller का काम करें usually game controller एक central code location होती है जो कि आपकी game से related मुफ्तलिफ काम करते हैं और वो code ज़रूरी नहीं है किसी helicopter में, किसी दरख में, किसी डबे में, किसी object में हो we could probably have that code somewhere unrelated आम तोर पे ऐसी चीज़ बनाने के लिए हम एक empty object use करते है उसके लिए I will go into game object create empty और आप देखेंगे कि यहां पे एक निया object बन गया है जो नजर नहीं आ रहा हमें यह एक खाली set of arrows है इस पे move भी आता है, इस पे rotate भी आता है इस पे scale भी आता है लेकिन इसमें कुछ चीज नजर नहीं आ रही है तो ऐसा object जिसमें कोई visual mesh ना हो लेकिन वो फिर भी एक object हो सको हम empty object कहते हैं हम इस empty object को जिसका नाम game object है हम controller का नाम देदेंगे और इस controller के inspector में जाके हम एक नया script add कर लेंगे जिसका नाम होगा controller script अब ये बड़ा मज़िदार script होगा script के अंदर हम actually कोशिश ये करेंगे इस controller script में हम कोशिश ये करेंगे कि हम मुखतलिफ game housekeeping task करें administrative बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है game में जो हम handle करते हैं अब ये हम क्या करने लगे हैं इस code के अंदर हम जैसे ही game game चले हम game के jungle में terrain के उपर मुखतलिफ जुगों पे 10 different helicopters create करना चाहते हैं I want to create 10 different helicopters जैसे ही game चले पहले हम एक helicopter create करके देखते हैं और फिर हम देखते हैं के 10 कैसे करेंगे so उसके लिए there is a function called instantiate जिसमें आप वो object बताते हैं के आपने create करना है और that will be enemy और दूसरी चीज़ आप ये बताते हैं के आप उसे कहां create करना चाहते हैं so उसकी position और rotation आप बता सकते हैं so you will create a new vector with a position and probably rotation does not matter क्योंके जैसे ही वो create होगा वो immediately will start looking at the enemy sorry looking at my helicopter so हम position इसकी फिल हाल देदे ते हैं new vector 3 और इसकी x position होगी 30 30 or y 30 is fine and z is going to be something like 30 okay or quaternion is the unit or for direction we use or identity matrix इसमें apply करेंगे यानि जो भी इसकी default forward direction है उसी पे create हो जाएं सिर्फ problem ही है कि इसको यह नहीं पता कि enemy क्या है so enemy के लिए हमें जैसे पहले हमने एक variable declared किया था public game object enemy तो यह हम enemy बना लेंगे यह enemy हम start में create नहीं कर सकते है इसके लिए हमें थोड़ा सा काम unity में वापस editor में जाके करना पड़ेगा फिल्हाल हम क्या करें कि हम 30 30 30 position पे एक enemy create करें अभी आप scene में जाएंगे तो देखेंगे कि game चलाने के बाद हमारे पास कोई enemy available नहीं है हमने वो enemy delete कर दी थी हम क्या चाहते हैं कि यह controller इसको हम select करेंगे इसके inspector में अगर आप आके देखें तो ना सिर्फ यह यह controller script है वलके इसमें एक enemy का none खाली game object variable भी मौझूद है हम कह चाहते हैं कि हम इस enemy को connect कर दे with the prefab जो हमने freeze किया था so हमने enemy का prefab freeze किया था in the prefabs folder तो मैं इस controller के इस enemy variable में इस prefab को drag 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 करके यहाँ enemy के box में drop कर दूँगा यानि मेरे enemy के मेरे code के अंदर मेरे इस controller के code में अब enemy is actually my frozen enemy so जब भी instantiate का function का लोगा instantiate का मतलब होता है create an object so whenever instantiate का function का लोगा एक enemy का object create हो जाएगा 30 30 30 पे अब मैं इसको actually चला के देखना चाहता हूं कि क्या वाकि 30 30 30 पे वो object create होता है making sure that I have saved the script I will run the game और यहां आप hierarchy में देख सकते हैं कि enemy बन गया बलके enemy आके मुझे hit भी कर चुका है so I really need to seek 30 30 30 पे तो यह बड़े जीब सी जगह है जहां पे अब उसको put करना चाहते हैं हम असल में कहाते हैं हम चाहते हैं कि जब enemy place हो वो इस terrain पे कहीं भी भी हो सकती है so if I hold my helicopter उसको में right पे ले जाओं तो उसकी maximum limit around 450 है minimum limit around 450 है so 450 450 right left और आगे पीछे भी 450 450 और इसकी height क्या होगी well obviously helicopter land हुआ वा तो instantiate नहीं होना चाहिए maybe minimum height इसकी हम around इसकी y 30 है तो 30 रख लेते हैं और maximum हमने अपने helicopter की भी 70 रखी थी तो 70 रख लेते हैं so what I have realized के यह 450 by 450 front and back और उपर नीचे में 30 to 70 के बीच में कोई random number होना चाहिए उसके लिए हम actually एक random generator यूज करेंगे तो इस 30 की बजाए if I say random.range और 0 से लेके so इसकी position हो रही है X position will be between minus 450 and 450 इसी तरह Z position वो भी random.range 450 से minus 450 होगी और इसी तरह वो 30 से 70 के बीच में होगा random.range 30 से 70 के बीच में अब क्या होगा कि जब भी मैं यह game चलाओंगा कहीं अपने terrain पे दूर दराज या करीब randomly एक helicopter enemy instantiate हो जाएगा So let me save this and I run this and let's see के यह कितनी दूर इस enemy को मैं delete कर रहता हूँ कितम मैं जे code से ही generate करानी अब देखें के यहाँ पे नहीं नहीं बन जाएगी जब मैं रन करूँ So I run the game and I start driving around लेकिन अमें कोई नहीं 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 आरही लेकिन देखें देखें So let's look around के भाईजन कहां से आती नहीं कोई नहीं आरही है I can go a little higher Oh there you are So I can see one enemy coming in from the distance over there और obviously इसमें कोड साठा चल रहा होगा I will actually have a game over Cool So अगर ये काम मैं एक दफा कर सकता हूँ random location पे तो मैं यही random location वाला code अगर चार दफा लिख दूँ तो 4 enemies create हो जाएगी So let's save this and try to run and see के 4 enemies I run the game और यहां लिस्ट में आप देखेंगे कि यहां एक, दो, तीन, चार enemy clone बन रहे हैं और हमें शायद चारों या मैं से कुछ अभी already मेरी तरफ आते नदर आ जाए So you can see, यहां से दो, एक थोड़ा करीब एक थोड़ा दूर enemies आते नदर आ रहे हैं और दो के इलावा बाकी जो के दरफे हैं I'm sure कि वो थोड़ी देर में यहां से एक दरफों में से एक तीसरा enemy आ रहा है So we have companies, we have company and Alright, so the game is already getting interesting, so बजाए इसके कि मैं यहां पे चार लाईने, copy-based करूं I will run a quick loop for integer i is equal to 0 i is less than let's say 20 i++, this means that I want to repeat this one line of code 20 times इसका मतलब यह है के गेम चलता ही मेरे पास 20 enemies होंगी So, let's go for it and instantiate the enemy by running the game and let's see के मेरे पास 20 enemies होंगी Here we go I go up and I should quickly look around and there are enemies everywhere they're coming in from every direction and if I try to run away from them you will soon see that there's going to be a large number of enemies following me looks like and you can see that I have some good company coming in from all directions I have some good company coming in from all directions because they are coming in from all directions and eventually the game is over So, this is how the game controller is instantiating number of enemies in the game using the code Now, let's see how weapons and how enemies destroy in the game usic as we go